Hello friends, welcome to Naveen health care. आज के इस video me ham जानेंगे Anxit 0.5 tablet के बारे में, क्या इसका dose, usage, mechanism of action, precautions and side effect. आपसे रिक्वेस्ट है यह वीडियो एंड तक जरूर देखें और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए फ्रेंड्स तो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम इसके बेसिक इन्फॉर्मेशन जान लेते हैं। Anxit 0.5 tablet जो कि माइक्रो लैब्स लिमिटेड के द्वारा बनाया गया फेमस ब्रांड है, जो किसी भी मेडिकल स्टोर पे आसानी से मिल जाती है। अगर हम इसके एमआरपी की बात करें तो यह फोर्टी सिक्स रुपये की पंद्रह टेबलेट मिलती है और कंपोजिशन की बात करें तो इसमें Alprazolam 0.5 मिलीग्राम रहता है। इसका कुछ अन्य अल्टरनेटिव ब्रांड मार्केट में अवेलेबल है, जैसे कि Alprex 0.5 tablet, xanax 0.5 tablet, Alzolam 0.5 tablet इत्यादि इसका मोस्ट पॉपुलर ब्रांड नेम है। अब हम इसके यूजेज की जानकारी विस्तार से जानते हैं कि किन किन प्रॉब्लम्स में हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। Anxit 0.5 tablet जो कि बेंजोडाइजेपिन क्लास की एक एंटी एंजाइटी ड्रग है, इसका उपयोग एंजाइटी के इलाज के लिए किया जाता है। ऐसे व्यक्ति जिसको बहुत ज़्यादा टेंशन होती है तो उसे कम करने के लिए यह टेबलेट प्रिस्क्राइब किया जाता है। साथ ही इसका उपयोग स्ट्रेस, जिसे तनाव कहा जाता है, तनाव एक ऐसी स्थिति है जिसमें व्यक्ति का मन अशांत रहता है, चिंता होती है, बेचैनी होती है, डर लगता है, घबराहट होती है। साथ ही इसका उपयोग स्लीप डिसऑर्डर में किया जाता है, जिसमें व्यक्ति को देर रात तक नींद नहीं आती है, तब उन स्थितियों में alprex 0.5 tablet का उपयोग किया जाता है। इसके अलावा इसका उपयोग पैनिक डिसऑर्डर, जिसमें व्यक्ति का मूड अचानक चेंज हो जाता है, जिसमें व्यक्ति अचानक हंसने लगते हैं, रोने लगते हैं, अधिक चिंता होती है, मन उदास रहता है, इन सभी कंडीशंस में Alprazolam tablet का उपयोग किया जाता है। ये सभी प्रॉब्लम्स एंजाइटी का एक सिम्टम्स है। कुल मिलाकर इसका उपयोग एंजाइटी को ठीक करने के लिए किया जाता है। अब हम इसके mechanism of action के बारे में जान लेते हैं। Anxit tablet काम कैसे करता है। Alprazolam tablet एक बेंजोडाइजेपिन है जो गाबा के एक्शन को बढ़ाता है। यह एक केमिकल मैसेंजर है जो मस्तिष्क में तंत्रिका कोशिकाओं की असामान्य गतिविधि को धीमा करके ब्रेन को शांत करता है, जिस, जिससे ब्रेन रिलैक्स होता है, मूड बेहतर होता है और एंजाइटी कम होती है। इस प्रकार Alprazolam tablet काम करता है। अब हम इसके precautions, सावधानी के बारे में जान लेते हैं। बिना डॉक्टर की सलाह से Anxit tablet का उपयोग नहीं करें। अगर आपको लीवर रोग, स्लीप एपनिया इत्यादि समस्या है तो इन समस्याओं में Anxit tablet का उपयोग नहीं करें। गर्भवती और स्तनपान कराने वाली महिलाओं को Anxit tablet लेने से कोई हानिकारक प्रभाव देखने को नहीं मिलता है, लेकिन इन कंडीशन में डॉक्टर से सलाह जरूर लें।
किडनी, हृदय और लीवर के मरीज Anxit tablet लेने से पहले डॉक्टर से सलाह जरूर लें, अन्यथा गंभीर side effect देखने को मिल सकता है। तो फ्रेंड्स, अब हम इसके डोज और side effect के बारे में जान लेते हैं। अगर हम इसके डोज की बात करें तो यह 0.25 से 1 मिलीग्राम टेबलेट दिन में 2 से 3 बार लिया जाता है। इस प्रकार Alprazolam 0.5 मिलीग्राम की एक टेबलेट दिन में 2 से 3 बार लिया जाता है। पेशेंट के उम्र, कंडीशन और वेट के अकॉर्डिंग इसका डोज कम या ज़्यादा हो सकता है। और side effect की बात करें तो इसे लेने से आंखें लाल होना, कमजोरी होना, अनकॉन्शियसनेस होना, स्किन एलर्जी, कन्फ्यूजन, मुंह सूखना, चक्कर आना इत्यादि side effect देखने को मिला है। तो फ्रेंड्स, इस video में लास्ट तक बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। उम्मीद करता हूँ यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। हमारे द्वारा दी गई जानकारी का उपयोग किसी भी स्वास्थ्य संबंधी समस्या के लिए नहीं करें। किसी भी प्रकार के समस्या के लिए अपने डॉक्टर से संपर्क करें। Thank you watching for this video. जय हिंद, जय भारत।